तो सबसे पहले हम यहां पर डिसक्स करेंगे इस चैप्टर के सेक्शन एक को जिसमें की फिलेंद ब्लैंक से तो चले इन फिलेंद ब्लैंक से बात करते हैं पहले इसमें बोला जा रहा है अपरेंस ऐडेंट टाइम ऑन वाकशीट डिपेंड़ ऑन अप्लाइट तो दासल मतलब की डिपेंड करता है कि उस पे क्या चीज अपलाए की जाती है तो यहां पार जाएगा फॉर्मेट आप यह तो इस तरीका यह पर अप्लाइ किया गया होगा उसी के कोडिंग के होंगी जो आपकी डिजन टाइम होगी डिस्पले होगी बात करते हैं कुशन नमबर टू की तो कुशन नमबर टू में बोला गया है तो इस चीज को क्या वोला जाता है तो यहां पर आ जाएगा आपका क्ले बोर्ड में जो है कॉपी डेटा जो है आपका टैंप्रेरिली रहता है बात करते हैं कुशन नमबर थाट की इसमें बोला जा रहा है कुशन नमबर फूर में बोला गया है तो यहां पर आपका आजाएगा फ्लेस फीचर इस फीचर को जो हमाने आपको प्रेक्टिकली भी करके दिखाया था बात करते हैं कुशन नमर फूर की तो कुशन नमर फूर में बोला गया है जाएग बात करते हैं आपके दो बटनлар two about to बात करते हैं किसे नमर 5 की इसमें बोला गया है वह तो कोपी देटा की कॉम्टीनेशन के लिए किस की कॉम्बिनेशन का यूस कर सकते हैं तो आपको जो बेसिकली यहां पर कॉपी के लिए शॉटकेट की जो होती है उसको मेंशन करना है तो यहां पर आजागा आंसर कंट्रोल प्लस सी तो यह हो गया आपका करने का मतला है कि डीटा को एक जगह से अगए दूसरी जगह पर ले जाना तो यह स्टेटमेंट यह पर बताना है तो यह जो स्टेटमेंट वो क्या है फॉल्स है क्योंकि मैं आपको बताया था कि दोनों लोकेशन पर डीटा रहता है यह जो बात है वो मूबिंग के लिए सही है तो यहां पर जो आपका जाएगा आंसर फॉल्स बात करते हैं कुशन नमबर टू की इसमें बोले जा रहा है कंट्रोल के साथ में एक प्रेस करेंगे तो आपकी एक रो सेलेक्ट होगी तो यह स्टेटमेंट टू है तो यह स्टे की कली काँन डागों की तो क्यान बात करते हैं बिल्कुल फॉल्स इस तरीके से जुखका आपका ओबटायाइब मौट्स ऑता यहां पर इंप धाएगा सो झेसमें बोले कहने का मतलब है कि जो फोन्ट गुरूब होता है उसमें जो आपके कॉपी कट एंड पेस्ट के बटन दिये हुए होते हैं तो यह स्टेटमें भी देखिए यहां पर फॉल्स है यह जो आपके होते हैं क्लिप बोर्ट गुरूब में तो इसलिए यहां पर आजाएगा फॉल्स बात करते हैं कोशन नंबर फाइब की इसमें बोला जा रहा है तो इंसेट न्यू कॉलम इन एक्सल चीट सेलेक्ट अड ब इस तरीके से इस वाले सेक्शन में सारे के सारे आपके फॉल्स आंसर हैं और यह सारे फॉल्स क्यों है यह सारे कोशन में बात करते हैं पहले कोशन की तो पहले कोशन मुझा रहा है तो इसमें बोला जा रहा है रहा है अपने क्लास के स्टुटेट्स की एक progress report को एक्सल में create करा है लेकिन बहां पर उससे हुआ गया है एक important column जो है miss हो गया है अब जो है उसे एक नए column को insert करना अपने table में और वो चाहती है कि बागी के columns है वो disturb ना हो उनकी setting जो है वह वहां पर चैनना हो तो इस काम को किस तरीके से कर सकती है तो चलिए यहां पर बात कर लेते है answer की इस काम को करने के लिए का करेगी वो select करेगी home tab को और वहां पर मिल जागा sales group जिस पर की insert sheet column का option होगा इस पर वो click कर देगी तो क्या होगा एक new column जो है उसकी table में add हो जाएगा तो यह हो जागा जो है उसे काम दिया गया है जिसमें कि उसे एक numbers की series को लिखना है वन से लेके 10 तक की और उसको जो है इस काम को करना है बिना keyword का use करके तो इस काम को करने के लिए जो है वो कौन से एक्सल का feature यूज कर सकती जिससे कि उसकी काम हो जाए तो यहां पर हम बात करें इसके answer की तो वो यूज कर सकती है इसके लिए autofil feature को इसके help से क्या होगा जो series होगी वो बिना keyword की जो है create हो जाएगी तो यह हो जागा इस question का answer अब discuss करते हैं इस chapter के dissection को जिसमें के mc questions है तो इनको discuss कर लेते हैं तो बात करते हैं पहले question की तो पहले question हम बुला है का dash function की is used to change the cell contents of the selected cell तो basically इस question हम बूले जा रहा है कि कौन सी function की ऐसी है जिसके help से cell के content को change कर सकते हैं तो options है f5 यह देखिए 5 है इसको आप लोग से ही कर लेना यह f5 है फिर f4 है और f2 है तो इसका correct answer जो हो जाएगा आपका f2 मतलब की c बाला जो option हो जाएगा बात करते है question नमबर 2 की इसमें बूले जा रहा है when you finish editing within a cell एक्सल रिटर्स टूदा डैश मोड मतलब की जब आप cell के editing कर देते हैं तो उसके बाद में जो एक्सल होता है वह कौन से मोड में आ जाता है तो options आपके सामने जब आप एडिटिंग कर लेते हैं तो आपका बात में जो है रेडी मोड में आ जाता है बात करते हैं question नमबर 3 की एसमें बूल जा रहा है to select a range hold down the desk key and click on the addition cell तो यहां पर बैसे की को जो हाब hold करके रखेंगे तो आपकी range होगी वो सेलेक्ट हो जाएगी तो यहां पर options है, option a है shift, b है control और c है alt, तो इसका correct answer जाएगा a shift, बात करते है question number 4 की, तो question number 4 में बोले जा रहा है, dash is the shortcut key to undo the last action, basically हम बोले जा रहा है कि undo के लिए shortcut key क्या होती है, तो options है, option a है control z, b है control y और c है control x, तो इसका correct answer हो जाएगा a control z, बात करते हैं question number 5 की, इसमें बोले जा रहा है, the dash key combination can be used to apply the outline border around the selected cell, मतलब कि कौन सी key combination के help आपके कर सकते है, outline border का apply कर सकते है selected cell पे, तो options है, option a है control plus shift plus 9, option b है control plus shift plus 7, और option c है control plus g, तो इसका correct answer हो जाएगा, मतलब कि बाला option है, बात करते हैं, इस chapter के e section की, जिसमें की कुछ questions है, जिनके answer आपको देने है, तो बात करते हैं, यहाँ पर पहले question की, तो पहले question है, how can you edit the data in a worksheet, मतलब कि इस तरीखी से work sheet में data को edit कर सकते हैं, तो इसके answer के अगर हम बात करें, तो यहाँ पर देखिए, मैंने आपको बताया था, modification के लिए करेंगे, cell को select करेंगे, और फिर आप बहां पर क्या करेंगे, डबल क्लिक करेंगे, उसके बाद में जो एक्सल होगा, वो edit mode में बड़ हो जाएगा, और जो भी आप टाइप करना चाहते हैं, वो type बहां पर कर सकते हैं, तो क्या होगा, जो भी content होगा, वो आपको non-existent cells की range को select करना है worksheet में, तो आप किस तरीके से करेंगे, चलिए बात करते हैं, इसके answer की, तो मैंने आपको बताया था कि अगर आपको non-existent cells को select करना है, तो आपको करेंगे, control key को hold करके रखेंगे, और mouse से click करते जाएंगे, उन cells पे जिनको की आपको select करना है, तो इस तर what are the four options in the delete dialogue box, मतलब कि delete dialogue box जो होता है, उसमें कौन-कौन से four options होते हैं, वो आप से यहाँ पर पुछे आ रहा है, तो चलिए बात करते हैं, इसके answer की भी, तो यहाँ पर हम बात करें four options की, तो पहला होता है delete cells, दूसरा होता है delete sheet row, तीसरा होता है delete sheet column, और चौत होता है delete sheet, त how it is useful, मतलब कि autofill feature क्या होता है, और यह किस तरीके से useful होता है, तो इसके answer की अगर हम बात करें, तो यह रहा आपके सामने answer, तो यहाँ पर देखिए, मैंने आपको बताया था कि autofill feature जो है, इसके help आप कर सकते हैं, consecutive data items को जो है, automatically feel कर सकते हैं, अपनी worksheet में, तो इससे क्या row height in a worksheet, मतलब कि अगर आपको worksheet में row height को change करना है, तो इस तरीके से करेंगे, तो इसके answer की अगर हम बात करें, तो मैंने आपको बताया था, row height को change करने के लिए, आपको करना क्या होगा, home tap पे जाना होगा, वहाँ मिलेगा आपको sales group, और उसमें मिलेगा आपको format button, then आपको म बोला जा रहा है, what is the use of flash fill feature in Excel, Excel में जो flash fill feature होता है, इसका use क्या होता है, तो चलिए बात करते है, इसके answer की भी, तो मैंने आपको बताया था, कि जो flash fill feature होता है, यह करता है, यह करता है, और उस ही करता है, जो remaining series होती है, उनको complete कर देता है, तो इस तरीकी से काम होता है, flash fill feature का Excel में, इसको जादा detail में समझेना है, तो explanation वाली वीडियो आप लोग देखिएगा, बहाँ पर जो है, मैंने आपको इसको practically करके समझाया है, तो यह complete होगा है, इस chapter का E section, अब बात कर लेते हैं, इस chapter के F section की, तो देखिए F section में जो question है, बत थोड़ा सा case study type का है, तो यहा कि जो भी खर्चा होगा, उसका estimate आपको तयार करना है, एक्सल में, तो यहाँ पर देखिए, पार्टी का जो expense है, वो इस तरीकी से माल लीज़े, आपने तयार कर लिया है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है, state the formula, यहाँ पर formula कर लेना, आप लोग फॉर्मूला हो जाएगा, तो बात कर लेते हैं, इसके answer की, तो यहाँ पर देखिए, फॉर्मूला कुछ इस तरीके से लगेगा, डी फॉर्मूला लग जाएगा आपका यह formula जिसमें लिखा हुआ है, बी फॉर्मूला जिसमें लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए, अगर हम बात करें, तो इस वाले इस वाले amounts है, मतलब कि जो बी फॉर्मूला जाएगा, तो यह formula जो है, इस तरीके से भी formula लिख सकते हैं, मतलब कि इस वाले cell में जो है, आपका यह formula आएगा, क्यों आएगा, क्यों कि यहाँ तक का amount है, उसका हम यहाँ पर total करना है, जिससे कि हम final amount को calculate कर पाएं, कि total जो expense कितना हुआ है, तो इस तरीकी से formula हो जाएंगे, अब बात करते है, question number 2 की, इसमें बुला है, write down the address of the cell that contain the total number of guests, मतलब कि उस cell का address आपको बताना है, जिसमें कि total number of guests लिखे हुए है, तो basically बात कर रहा है, इस वाले cell की, यहाँ लिख हुआ है, total number of guests, तो इस cell का address क्या है, तो बात करते हैं, तो इसका address हो जाएगा, बात करते हैं, third question की, तो third question बोला है, write down the cell address that contain the cost of the hall decoration charges, मतलब कि hall decoration की charges, जिस cell में भी है, आपको उस cell का address यहाँ पर लिखना है, तो देखिए, यहाँ पर आ रहा है, hall decoration, और इसके charges है, वो यहाँ पर show हो रहा है, तो यह cell है, इसका address क् इसका address हो जाएगा, इसका address हो जाएगा, यहाँ पर लिख देंगे, बात करते हैं, question number 4 की, इसमें बोले जा रहा है, which mode is displayed on the status bar when you make changes in the cell, मतलब कौन सा mode आपका जोहाँ आ जाता है, जब जोहाँ आप cell में changes करते हैं, तो इसका answer हो जाएगा, यहाँ पर edit mode, मैंने आपको बता question answer थे, वो मैंने आपको complete करा दिये हैं, मुझे लग रहा है, आप लोग को सारे समझवाँ आगे होंगे, अगर आप लोग कोई doubt रहा, तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, next video में जो हम अगली chapter को discuss करेंगे, तो student आज की इस video में इतना ही, thanks for watching.